हेलो स्टूडेंट, अगर आप क्लास टेंथ का एग्ज़ाम 2021 में BoardExam देने वाले हैं तो उसके लिए आपको क्लास टेंथ के हर एक सब्जेक्ट का सिलेबस प्लस में Deleted Portion आपको पता होना चाहिए। कौन सी चीज़ें एग्ज़ाम में पूछी जाएंगी, कौन सी चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी, ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए ताकि आप अच्छी तरीके से प्लान वे में स्टडी कर सकें। सबसे पहली बात को स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो साइंस के अंदर टोटल फाइव यूनिट्स हैं, जिसके अंदर फर्स्ट यूनिट केमिस्ट्री आपका chemical substance nature and behaviour, जिसके अंदर फाइव चैप्टर है, ये आपका ट्वेंटी सिक्स मार्क्स कैरी करता है। बायो का चैप्टर है वर्ल्ड ऑफ लिविंग ट्वेंटी मार्क्स का, नेचुरल फिनोमिना फिजिक्स आपका ट्वेल्व चैप्टर और ये आपका करंट वाला फोर्टीन चैप्टर, नेचुरल रिसोर्सेज जो है ये आपका फाइव मार्क्स, टोटल एट्टी मार्क्स का एग्जाम होगा, ट्वेंटी मार्क्स इंटरनल होंगे, टोटल इस तरीके से हंड्रेड मार्क्स आपको एग्जाम में मतलब फाइनल रिजल्ट में आपको देखने को मिलेगा। अब हम यूनिट वाइज यहाँ पर बात करेंगे, क्योंकि जब आप ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर रहे हो तो पहली बात तो आपको नाइन्थ और टेंथ दोनों का साथ में दे रहे हैं, उसके बाद क्या हो रहा है आपको सिलेबस अलग डाउनलोड करना पड़ रहा है, डिलीटेड अलग डाउनलोड करना पड़ रहा है। इसलिए मैंने आपके लिए सब कुछ को एकदम सिंपल वे में आपके लिए यहाँ पे प्रेजेंट कर दिया, जिसे आप डाउनलोड करके हो सके तो प्रिंटेड फॉर्म में रख लीजिए, जहाँ पे भी स्टडी करेंगे वहाँ पर उसको साथ में लेके रखिए ताकि पढ़ते समय आपको पता चल सके कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं और कौन से टॉपिक्स नहीं पढ़ने हैं। फर्स्ट यूनिट के अंदर आपका फर्स्ट चैप्टर हो गया, सेकंड चैप्टर हो गया, पूरा का पूरा ही सिलेबस में है, कुछ भी इसमें से रिमूव नहीं हुआ है। थर्ड चैप्टर में से थोड़ा सा पोर्शन जो आपको रिमूव हुआ अभी हमें यहाँ पे पता चलेगा। फोर्थ चैप्टर कार्बन कंपाउंड का बहुत सारा पोर्शन इसमें से रिमूव हुआ है, बस थोड़ा सा आपको पढ़ना है। फिफ्थ चैप्टर में से कुछ भी नहीं हटाया, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट आपको पूरा का पूरा पढ़ना है। अब हम बात करते हैं कि यूनिट वन जिसके अंदर फाइव चैप्टर है उसमें से कौन कौन सा पोर्शन डिलीट है। Third chapter metal and non metal, उसके अंदर बेसिक मेटलर्जिकल प्रोसेस जिसके अंदर हमको जो है बहुत सारी चीज़ें आप करते थे इलेक्ट्रोलाइसिस एंड ऑल करके, तो वो सारा जो चीज़ है उसे हटाया गया है और कोरोजन और उसके प्रिवेंशन को रिमूव कर दिया गया है। नेक्स्ट वन इस कार्बन एंड कंपाउंड में थोड़ा सा ही पोर्शन जो मैंने आपको सिलेबस में दिखाया है, बस आपको थोड़ा सा ही पढ़ना है। इसके अलावा nomenclature of carbon compound, functional group जो है सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट जो स्टूडेंट को कंफ्यूजन होती थी उसे इस साल के लिए हटा दिया गया है। Chemical properties of carbon compound, ethanol, ethanoic acid, soap and detergent, पूरा का पूरा पोर्शन हटा दिया गया है। तो ये वाले आपके वो पोर्शन है जो आपको नहीं पढ़ने हैं, जो आपको पढ़ना है वो हमने पहले डिस्कस किया। अब यूनिट टू में चलते हैं, वर्ल्ड ऑफ लिविंग में सिक्स चैप्टर लाइफ प्रोसेस पूरा का पूरा पढ़ना है। सेवन चैप्टर बिल्कुल हटा दिया गया है, कुछ भी नहीं पढ़ना। रिप्रोडक्शन में से आपको आ, थोड़ा सा लास्ट वाला पोर्शन हटाया गया है। हेरिडिटी में से भी आपका जो है बहुत थोड़ा सा आगे का पढ़ना है और बाद के आ, जो है इसे हटा दिया गया है। तो उसके बाद हम यहाँ पे देख लेते हैं कि कौन कौन सा जो है इसमें से डिलीटेड है सेकंड यूनिट में। सेकंड यूनिट में मैंने आपको कहा कि seven chapter control and coordination में से आपको इतना सा भी नहीं पढ़ना, पूरा का पूरा ही सिलेबस से हटाया गया है। एट चैप्टर आई थिंक पूरा का पूरा डला हुआ है। नाइन चैप्टर में से basic concept of evolution, determination of human sex तक आपको ये वाला चैप्टर पढ़ना है, नाइन चैप्टर। और उसके बाद जो भी है होमोलोगस एनालोगस ऑर्गन इवोल्यूशन के कॉन्सेप्ट वगैरह जो थे उसे जो लास्ट वाला पोर्शन है नाइन चैप्टर का उसे हटाया गया है।
इसकी जो PDF Link है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसको डाउनलोड करके प्रिंटेड फॉर्म में आपको रखना ज़रूर है। नेचुरल फिनोमिना थर्ड यूनिट के अंदर यहाँ पर थर्ड यूनिट में आपका दो चैप्टर हुआ होता था, टेंथ और इलेवेंथ। टेंथ में आपका reflection of light curve surface, मतलब मिरर और इसके अलावा लेंस एंड ऑल, ये पूरा का पूरा इन्होंने रहने दिया है, लेकिन वही जो है आपका इलेवेंथ चैप्टर कम्प्लीटली हटा दिया गया है, इतना सा भी आपको नहीं पढ़ना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं और नेक्स्ट यूनिट फोर्थ यूनिट की इफेक्ट ऑफ करंट। इसमें इलेक्ट्रिसिटी का चैप्टर आपको कम्प्लीटली पढ़ना है, न्यूमेरिकल्स प्लस में थ्योरी पूरा का पूरा, आपको एक भी चीज़ छोड़ना नहीं है। मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट में कुछ पोर्शन आपको पढ़ना है जो आपको पर्टिकुलर यहाँ पर मेंशन है, जो कि स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर में जो चीज़ें हैं उसको उन्होंने आपसे पढ़वाया है। और magnetic effect of electric current के कुछ पोर्शन जो कि टिपिकल होते थे उसे हटा दिया गया। इलेक्ट्रिक जनरेटर हो गया, direct current, alternative current, frequency of AC, advantages of AC over, तो वो जो लास्ट वाला पोर्शन है इस चैप्टर में से उसे हटाया गया है। फिफ्थ यूनिट में बात करें, इसमें फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन चैप्टर था, बट आपको जो है एग्जाम के लिए सिर्फ और सिर्फ फिफ्टीन चैप्टर पढ़ना है, आर इन्वायरमेंट। और ये इसी के अंदर जो पॉइंट्स भी पर्टिकुलर बता रखे हैं आपको कि ये ये पॉइंट्स पढ़ने हैं। और उसके बाद Deleted Portion के बारे में बात करें, सोर्सेज ऑफ एनर्जी आपका इस साल सिलेबस में नहीं आएगा। इसके अलावा जो आपका सिक्सटीन चैप्टर है वो इंटरनल असेसमेंट के लिए रखा गया है, जिसके अंदर जो है आपके टीचर आपसे पीरियोडिक असेसमेंट, पोर्टफोलियो वगैरह, पोर्टफोलियो फाइल एंड ऑल ये सब बनवा सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ से देख सकते हैं कौन-कौन से प्रैक्टिकल्स है जिसे डिलीट किया गया है। अब ये सारे प्रैक्टिकल्स अगर डिलीटेड हैं तो इन प्रैक्टिकल्स में से क्वेश्चंस भी एग्जाम में नहीं आएंगे, तो एक बार आप इसे भी ओवरव्यू कर लीजिए। और बाकी जो है मैथ्स की भी जो हम क्या करेंगे, मैथ्स एस एस टी इन सबों के भी सिलेबस बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखते रहना है कि हाँ जो है आपको ये वाला जो वे है वो आपको अच्छा लगा, ताकि जो हम और सब्जेक्ट्स का आपके लिए अपलोड कर सकें। वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके।